आज मैं आपके साथ एक बढ़िया रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि बहुत ही आसान है बनाने में और बहुत ही अगर आप मेरे तरीके से बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगी और एकदम सही बनेगी। तो hello everyone, the perfect plate में आपका स्वागत है। तो मैंने दो मूली ली है, एक मूली को मैंने अच्छे से धो के कद्दूकस कर दिया है और आप चाहे तो बड़े में भी कद्दूकस कर सकते हैं। तो मैंने छोटे में ही कर दिया है। और उसके बाद ये देखिए, आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से मूली को कद्दूकस कर सकते हैं। और उसके बाद मैंने इसमें धनिया डाला है, थोड़ा सा दो हरी मिर्ची डाल दी है और मैंने थोड़ा सा इसमें नमक डाल दिया है। आप चाहे तो लाल मिर्ची भी डाल सकते हैं। मैंने लाल मिर्ची डाल के आटे को अच्छे से गूँथा था। और उसके बाद मैंने एक लोई लेनी है, उसको मैंने अच्छे से बेल के एक रोटी जैसे हमें रेडी कर देनी है। और उसके बाद हमें एक दूसरी भी लोई लेनी है। तो ये देखिए, और दो मैंने लोई ली है इस टाइप से और उसको भी मैंने बेल दिया है रोटी जैसे। और उसके ऊपर मैंने मूली को रख दिया। मैंने मूली को निचोड़ा नहीं है और बिल्कुल ऐसे जैसे आपके सामने मैंने कद्दूकस कर दिया था और ऐसे ही हमें रखा है। और उसके ऊपर मैंने एक दूसरी रोटी रख दी है। ये रोटी आप इसको अच्छे से दबा देना है और हमें बेलना नहीं है फिर से। ये देखिए, और उसके बाद हमें तवे पे रख देना है, तवा गरम करने के रख देना है। और उसके बाद ये रोटी रख के जैसे हम नॉर्मली पराठा बनाते हैं इस टाइप से हम ऐसे ही पराठा बनाएंगे। शुद्ध घी लगाइए या आप चाहें तो इसमें ऑयल भी लगा सकते हैं। और उसके बाद पलटा देना है। इस टाइप से ये हमारी muli ka Paratha बनके रेडी हो गया है। अगर आप मेरी तरीके के बनाएंगे तो आपका बीच में फटेगा नहीं। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। जो न्यू है वो सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।